हेलो दोस्तों उम्मीद करती हूँ मेरा परिवार खुश होगा और स्वस्थ होगा दोस्तों बदलते मौसम के कारण सभी को खांसी आना, छी के आना, चाती में बलगम या फिर चेस्ट में बहुत जादा उन्हें सूजन आराती है बलगम के कारण दोस्तों आज की दो खास home remedy हैं जो पूरी सर्दी आपको बेमार नहीं होने देंगी नहीं आपके बच्चों को जिन चीजों का यूज किया है वो सारी चीजे मैंने mention की हुई है यह है चाय वाली लैची लॉंग में आपको खास धियान रखना है लॉंग लेनी है फूल वाली जिसने उपर फूल होता है इस तरीकी की लॉंग यह है काली मिर्साबूत मसालेवा ली लैची है यह है पिपली या जिसे पीपल भी बोलते हैं वो है दालचीनी का टुकड़ा जो दालचीनी होती पाउडर होता अब उसका भी यूज कर सकते हैं यह हल्दी पाउडर दोस्त फूल है जो किसे अपट साबूत ढाल दी है तोड़े या कोटे नहीं है मैंने अब जो समान था में थोड़ा से ले रहे हूँ काली मिर्स 8-10 थोड़े से पिपली ली हैं तीन से 4 टुकड़े ली है दो मैंने अब इसमें ले रहे हूं लोंग 5-6 चार लिये हरी इलाइची मै छोटा है तुकड़ा जो जिंजर होता है या सूखी सौंट होती है एक टुकड़ा लिया है मैंने मुले ठीका इनको इसमें कूटेंगे मिक्सी में पीसना नहीं है कूट नहीं दोस्तों जैसे अद्रक को कूटते हैं जो काड़ा गैस पे बन रहा था उसके अंदर ये सारे ची जाएगी सारे बल्गम बाहर निकल जाएगा उसके बाद हम थोड़ी से अद्रक को कूट ने इसके अंदर मिठाश के लिए दोस्तों कि Gaston ऑे में गूर्ड डालेंगे वो भी बाद में डालेंगे तो यह मैं थोड़ा सा गूर्ड डाल दिा है this पजाएगा जाते हैं न महों रेडी हो चुका है साथ से आट मिनट में अब हम इसे चानते हैं दो गिलासों में क्योंकि दो व्यक्तिव के लिए बनाया है आप इसे जब रात को लेंगे न सोते टाइम तो बहुत अच्छा रिजल्ट देगा आपको आप इसे दिन में भी पी सकते हैं किसी भी टाइम दो त गले में काफी लंबे समय से इंफेक्शन हो रहा है डॉक्टर्स के पास बार बार जा रहे हैं पर गले के जो टाउंसिल है उनका साइस नहीं खतम हो रहा है आप इसको ट्राय कीजिएगा दसे पंदरा दिन टाउंसिल की समझ से जड़ से खतम हो जाएगी ना तो गले में है अगर आपको सूक घंसी खांसी में बहुत जजाधा दिक्कत होती है दोस्तों तो इस से घंसी हो जाएगी जआ में वह भी एक हो तो आप इस काड़े का यूज कम से कम 5-6 दिन करें रिजल्ट आपको दो दिन में ही मिल जाएगा बहुत पावर्फुल है बच्चों को दें तो दो चम्मस दें और बड़े पीएं तो इसे पूरा पी सकते हैं रात को सोते टाइम और सुबा दिन में किसी भी टाइम ले सकते ह हैं आपको जुखाम नाक की अलरजी बंद नाक खांसी सब की समस्या है खटम हो जाएगी दोस्तों बहुत लंबे समय से भी जुखाम है ना को या एलर्जी है वो भी आपके तीन से चार दिनों में बिल्कुल खतम हो जाएगी आप इन सर्दियों में जुखाम खासी तो भूली जाएंगे अगर फेवरों में बल्गम है वो भी निकल जाएगा छाती का इंफेक्शन है जो बार-बार दवाईयों खाने के बात भी नही होते हैं उनकी छाती में काफी का फेवरों में जबने लगता है जैसे कि टीवी की शगयत हो जाती कभी कभी डॉक्टर्स बोल देते हैं दोस्तों इस रेमेडिय को आप उनको कम से कम 25 डेज दीचेगा जो उनकी अलर्जी है ना बिल्कुल खतम हो जाएगी छाती में इंफे पैन रखा है इसमें मैंने लॉंग लिये हैं फूल वाली तो कम से कम 12-13 लॉंग ली है क्योंकि मैं इसको लंबे समय तक बना के रख लेती हूं बच्चों के लिए बड़ों के लिए काली मिर्च लिए मैंने कम से कम 20-25 तो इनको डालके हमें हलका सा रोस्ट करना है तो यह हो चुकी है देखिए लॉंग भी फूल गई है काली मिर्च भी चटक रही है इसकी बस यही पहचान है लो टू मीडियम पे करना है आपको यह काम यह मैंने कटोरी में निकाल ली है सारी चीजे अब जो मसाले वाली इलाइची होती है ना उसके बीज डालने है हमें इस पैन काने का उनका तो यह भी रोस्ट होगी मैंने इसको भी कटोरी में निकाल लिया है अब पैन में डालूंगी मैं शहद आप किसी भी कंपनी का ले सकते ही पतन जली डाबर वैदना जिसका भी आपके पास हो घर का हो तो बहुत अच्छा है तो मैंने इसके उपर हनी डाल दिय है इसके अंदर अब मैंने इसमें डाल दिया थोड़ा सा गुड गुड बहुत अच्छा होता है खासी के लिए कलेख इंफेक्शन के लिए तो हमें धीरे धीरे सुड को मैल्ट करना है और इसमें डाल रहे हूं दाल चीनि का पाउडर साबुद डाल चीनी नहीं डाली है द इससे बिल्कुल ठीक हो जाएगी, आपको बहुत बार-बार खांसी होती है, जिसमें बल्गम नहीं आता है, बहुत प्राबलम होती है, जो अधरक कूटी थी ना हमें इसको, मतलब इस चलनी के अंदर छानना है, सिर्फ हमें इसका रस चाहिए, अधरक का जो गूदा होता है, खांसे घाविन, बच्चे उल्टी करदे बच्चों को, टाम से टाम, दीजएगा जैसे दवाईएं देते हैं दिन में तीन बार, कौंटिटी बाताऊंगे कितनी देनी है, बच्चों की खासी भी खतम हो जाएगी जो लॉंग काली मिर्ची हमने भूनी थी इलाइची उनको कूट नाए हमें इसमें इस तरीके से कूट के पाउडर बन जाएगा इसका तीनों चीजों का इसे हम डाल देंगे उसके अंदर इससे गले के जो टाउंसिल ना पस पड़ ग जो यह डॉक्टर ने बोल दिया है टीवी हो चुकी है टीवी की शिकायद हो चुकी है फेफडों में बहुत ज्यादा बल्गम जम चुका है बिल्कुल साफ हो जाएगे पर इसको आप दवाई की तरह लीजिएगा जैसे दवाई लेते हैं दिन में तीन बार सुबह दुफ लेकना हो जो मैं बताती हूँ कितना लेना है इतना बड़े आदमी को लेना है एक एक चम्मच भरके तीन बार बच्चे को आपको चम्मच का चोथा हिस्सा देना है दिन में तीन बार बड़े आदमी को एक चम्मच दिन में दो बार लेना है सुबह और शाम रात को सोते टा कीचेगा कम से कम 5-10 दिन तभी कोई बिमारी जड़ से खतम होती है दोस्तों अगर हम उसे एक दू दिन लेके छोड़ देते हैं आराम तो आजाएगा पर बिमारी जड़ से खतम नहीं होगी फिर से तीन चार दिन बाद आपको अलर्जी होनी शुरू हो जाएगी इसलिए जो चाहती की अलर्जी चेस्ट में बल्गम जम गया है बच्चों को हो गया है सब कुछ खतम हो जाएगा इस वीडियो के बाद में वीडियो अच्छी लगी हो तो जादशे जादा शेयर करें मिलती हुँ नेक्स वीडियो में तब तक के लिए अच्छा खाई है अल्दी बाइ बाइ